आप सभी को राधे राधे। प्रिय दर्शकों, उपस्थित हूँ दिनांक 23 जून 2020 का राशिफल लेकर। यह राशिफल आपकी चंद्र राशि तथा नाम राशि पर आधारित है। चलिए कार्यक्रम को आरंभ करते हैं। सर्वप्रथम यदि आप हमारे वीडियो को प्रथम बार देख रहे हैं तो इसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें ताकि सर्वप्रथम वीडियो आपके पास पहुंचे, आपको सर्वप्रथम पंचांग प्राप्त हो। चलिए जानते हैं Aaj ka panchang. आज दिन मंगलवार, आषाढ़ मास शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि है, जो दिन में ग्यारह बजकर अट्ठारह मिनट तक रहेगी। इसके पश्चात तृतीया तिथि आरंभ होगी। आज पुनर्वसु नक्षत्र है, जो दिन में एक बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। इसके पश्चात पुष्य नक्षत्र आरंभ होगा। आज ध्रुव योग ग्यारह बजे तक, इसके पश्चात व्याघात योग आरंभ होगा। आज करण कौलव है, जो ग्यारह बजकर अट्ठारह मिनट तक है। इसके पश्चात तेतुल करण आरंभ होगा। आज चंद्रमा मिथुन राशि में है। राहु काल का समय रहेगा शाम को चार बजकर तीस मिनट से आरंभ होकर छः बजे तक पूरे समाप्त होगा। आज का सर्वोत्तम शुभ मुहूर्त सुबह दस बजकर तीस मिनट से बारह बज के पंद्रह मिनट तक। आज अभिजित मुहूर्त का समय रहेगा ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट से बारह बजकर तिरालीस मिनट तक। शाम को सर्वोत्तम शुभ मुहूर्त रहेगा चार बजे से आरंभ होकर पाँच बज के तीस मिनट तक। आज तिथि के अनुसार बैगन की सब्जी नहीं खानी चाहिए। आज दिशाशूल उत्तर दिशा उत्तर दिशा की यात्रा ना करें। और आज जिनका जन्मदिन है, मैरिज एनिवर्सरी है, उनको बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। आज आप घर पर बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लें तथा हनुमान चालीसा का एक पाठ अवश्य करें, दिन मंगलमय रहेगा। और आज विशेष उपाय में चर्चा करेंगे गुप्त नवरात्रि के द्वितीय दिन में भगवती के साथ साथ भगवान शिव को भी किस प्रकार प्रसन्न किया जा सकता है और भगवान के शिव के प्रसन्न होने से भगवान शिव के प्रसन्न होने से व्यापार में किस प्रकार का लाभ हमें प्राप्त होता है, चमत्कारी लाभ हमें प्राप्त होता है, जानेंगे। सबसे पहले राशिफल के विषय में चर्चा करते हैं। सबसे प्रथम मेष राशि। मेष राशि के जो जातक हैं उन्हें आज मित्रों से सहयोग प्राप्त होगा, अर्थ का लाभ प्राप्त हो सकता है। आज शुभ अंक छः, शुभ वृषभ राशि। आज प्रगति के लिए कोई नया कार्य आप आरंभ कर सकते हैं, पदोन्नति के योग बने हुए हैं। शुभ अंक आठ, शुभ रंग पीला। मिथुन राशि, दूसरों से आज आपको सहयोग प्राप्त होगा, धैर्य बनाकर रखें, व्यापार में लाभ होगा। शुभ अंक एक, शुभ रंग हरा। कर्क राशि, आज धनागमन का योग बना हुआ है। आज कार्य को बड़े तरीके से आप करें, बड़ों की राय लेकर आप कार्य को करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग भूरा। सिंह राशि वाले, आज पिता की आज्ञा आप माने, नए कार्य कर सकते हैं, धन का लाभ होगा। शुभ अंक दो, शुभ रंग केसरिया। कन्या राशि, आज आपका दिन उत्तम रहेगा। आज लाभ के साथ साथ लोग आपके कार्य की भी प्रशंसा करेंगे। शुभ अंक नौ, शुभ रंग पिंक।
ऐसे ही तुला राशि वाले भाग्य का आपको साथ प्राप्त होगा, नवीन कार्य आरंभ कर सकते हैं। शुभ अंक चार, शुभ रंग लाल। वृश्चिक राशि, आज दूसरों का सहयोग आपको प्राप्त होगा, लेकिन कार्य पर विशेष ध्यान दें। शुभ अंक छः, शुभ रंग ऑरेंज। धनु राशि वाले, आज आप प्रसन्न रहेंगे, व्यापार में लाभ प्राप्त होगा। शुभ अंक एक, शुभ रंग सफ़ेद। मकर राशि, धनागमन हो सकता है और वाहन ध्यान से आप आज चलाएं। शुभ अंक सात, शुभ रंग बैंगनी। कुंभ राशि वाले, आज आप अच्छे विचारों को महत्व दें, सकारात्मक सोच रखें, लाभ की आपको प्राप्ति होगी। शुभ अंक आठ, शुभ रंग लाल। मीन राशि वाले, आज आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा, आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि होगी। वाणी पर संयम रखें, सतर्क रहें। शुभ अंक दो, शुभ रंग ग्रे। और आज विशेष उपाय में चर्चा करते हैं अब हम कि गुप्त नवरात्रों के द्वितीय दिवस में किस प्रकार से भगवती के साथ साथ भगवान शिव को हम प्रसन्न करके क्या चढ़ाएं ऐसा कि जिससे हमें लाभ की प्राप्ति हो, व्यापार में हमारे वृद्धि हो। तो चलिए जानते हैं। भगवान शिव को अनेकानेक वस्तुएं प्रिय हैं और हम भगवान का जब अभिषेक करते हैं तो उसमें भी अनेकानेक वस्तुओं का प्रयोग करते हैं। भगवान को भांग चढ़ाते हैं, धतूरा चढ़ाते हैं, दूध चढ़ाते हैं, दही चढ़ाते हैं, दीपक जलाते हैं, इत्र लगाते हैं, वस्त्र चढ़ाते हैं, जनेऊ चढ़ाते हैं। तो अनेक अनेक वस्तुएं हैं और हर वस्तु का अलग अलग विधि है, अलग अलग विधान है। और किस दिन, किस समय, किस चीज़ को चढ़ाने से किस फल की प्राप्ति होती है, ये सब विचारणीय है, ज्योतिष का तथ्य है। तो आज हम एक चमत्कारिक वस्तु के विषय में चर्चा करेंगे जिसको चढ़ाने से आपके व्यवसाय में प्रगति होगी, आपकी पदोन्नति हो सकती है और धन का विशेष लाभ आपको प्राप्त होगा। तो चलिए जानते हैं कि किस चीज़ का प्रयोग करके हम लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो वह वस्तु है घी। देखने में साधारण लेकिन कार्य असाधारण। जिस प्रकार गौ माता के दूध से घी बनता है, तो लेकिन घी का प्रोसेस क्या रहता है, क्रिया क्या रहती है, बनाने की प्रक्रिया क्या रहती है, कितना संघर्ष के बाद हमें घी प्राप्त होता है, ऐसे ही वह घी हमारे लिए अनेकानेक लाभ देने वाला है। तो जैसे दूध से दही बनाते हैं, दही से मक्खन, उसके पश्चात घी हमें प्राप्त होता है। तो घी बहुमूल्य हुआ। तो उस घी को लेकर यदि हम प्रतिदिन मंदिर जाएं और वहां भगवान शिव के सम्मुख शिवालय के निकट प्रतिदिन संध्या के समय एक दीपक प्रज्वलित करते हैं, तो यह दीपक हमारे व्यवसाय क्षेत्र में प्रगति लाने वाला है। अगर संभव ना हो पाए जाना प्रतिदिन, आप किसी भी शिवजी के मंदिर में घी की व्यवस्था ऐसी कर दें, घी आप दान कर दें कि आपकी तरफ से दीपक वहाँ प्रतिदिन जले, तो इससे भी आपको निरंतर उन्नति प्राप्त होगी और माँ लक्ष्मी की अनंत कृपा आप पर बरसेगी।
और ऐसे ही घी का दीपक यद्यपि हम घर में जलाते हैं तो उससे घर में सुख और समृद्धि की प्राप्ति होती है, कलह का वातावरण समाप्त होता है। और यद्यपि जीवन में रोग भी चल रहे हैं तो रोगों से भी मुक्ति यह घी दिलाता है। कैसे? इसी घी को यदि हम प्रतिदिन भगवान शिव के शिवलिंग पर अर्पण करते हैं, मंदिर जाकर शिवलिंग पर थोड़ा सा भी यद्यपि हम घी चढ़ाते हैं तो वह हमारी रोगों से मुक्ति करता है, रोगों को टालने वाला है। तो रोग मुक्ति के लिए भी यह घी रामबाण उपाय है। तो घी से जुड़े हुए चमत्कारी उपाय आपने सुने। अतः इस प्रकार के आप उत्तम उपाय करके शीघ्र लाभ प्राप्त कर सकते हैं। और ऐसे ही ज्ञानवर्धक हमारी वीडियो को आप निरंतर देखते रहें। अच्छी लगें तो अपने मित्रों को भी शेयर करें ताकि उनका भी मार्गदर्शन हो सके, वो भी कुछ अपने भाग्य में परिवर्तन कर सकें। आपने हमारी वीडियो देखी, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय जय श्री राधे घनश्याम।